हलो व्यूवर्स, वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल आहालाइफ दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सिंपल और होम मेड ब्यूटी लोशन की जानकारी शेयर करने जा रही हूँ आजकल की भागदोर वाली दिन चर्या में अनियमित खानपान, लीन की कमी, तनाव और सबसे ज़ादा बढ़ता हुआ पॉल्यूशन हमारे स्किन में कई तरह की प्राब्लम्स की वज़ा बनते जा रहा है जिसका सबसे बुरा आसर हमारे चहरे पर दिखाई देने लगता है हम अपनी स्किन की देखबार के लिए कई तरह की ब्यूटी प्रोडक्ट्स को यूज करते हैं लेकिन कई बार इन केमिकल बेस प्रोडक्ट्स से हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो जाता है आज मैं आपको एक ऐसे मिश्रन या लोशन के बारे में बताना चाहती हूँ जिसके इस्तमाल से प्रभावशाली रूप से आपके स्किन में काया पलट हो सकता है ग्लिसरन, गुलाब जल और नीबू के रस्त का कॉम्बिनेशन जी हाँ दोस्तों ये एक बहुत ही पुराना अजमाया हुआ घरेलोन उसका है जिसके सही इस्तमाल से कुछ ही दिनों में आप मन चाही और कॉमल तवचा पा सकते हैं ग्लिसरन में हाइग्रोस्कोपिक और हुमर कंटेंट के गुण होते हैं जिसके इस्तमाल से हमारी तवचा की नमी काफी समय तक बनी रहती है और इसके एंटी एजिंग तत्व हमारी स्किन से इसको रिपेर करने के भी काम करते हैं गुलाबजल में पाया जाने वाला एस्टेंजेंट स्किन पोर्स से डर्ट और एक्स्टरॉल को निकाल कर गहराई से सफाई करता है गुलाबजल की खुश्पू तनाव दूर करने में भी मदद करती है और अच्छी नीन लाने में भी सहायक होती है गुलाबजल में नैच्रल कूलिंग फैक्टर्स होते हैं जिसको लगाने से संबन से बचाव होता है और चेहरे की सूजन यानि पफनेस में कमी आती है नीबू में पाये जाने वाला विटमिन C, B, फासफोरस और काब भरपूर मात्रा में हमारे स्किन को पोशन देता है और इसमें पाये जाने वाला सिट्रिक एसिड नैच्रल ब्लीज का काम करता है जिससे हमारे स्किन के दाग धबे और जाईयां कम हो जाते हैं और स्किन का डार्क कॉम्प्रेक्शन दीरे दीरे फियर होने लगता है। इस लोशन को बनाने के लिए ग्लिसरिन, गुलाब जर और नीबू के रस को छान कर तीनों की बराबर मात्रा ले लें और फिर एक कांच या प्लास्टिक की बॉटल में भर कर रख लें। इस लोशन का इस्तेमाल सभी स्किन टाइप के लिए किया जा सकता है और बेस रिजल्ट पाने के लिए आप इसे रात को सोते टाइम ही अपलाए करें। रात को सोते टाइम इस लोशन को इस्तमाल करने से पहले अपने चहरे, हाथों और पैरों को धो कर अच्छी तरह साफ कर लेजे इस लोशन को रात को सोते टाइम अपने चहरे, गर्दन, हाथों, बाहों और कोहनियों पर लगाएं पैरों और फटी हुई एडियों पर भी लगा कर पांच मेर तक अच्छी तरह मसाज करें और फिर पूरी रात इसे लगा रहने दें सुबह उठकर नॉर्मल थंडे पानी से इस लोशन को वाश कर लें इस लोशन को यूज करने से कुछ ही दुनों में आपके स्किन में सॉफ्टनेस आने लगेगी हाथ नर्म और मुलाइम हो जाएंगी पैरों की इडियों का सारा खुर्दुरा पंदूर होकर वो सॉफ्ट और शाइनी हो जाएंगी तो दोस्तों ये था एक सिंपल सा घरे लूप चार जिसके इस्तिमाल के बाद आपको यकिनन स्किन के लिए किसी और क्रीम या लोशन को लगाने की जरुरत नहीं होगी अगर आपको हमारा ये सुझाव पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए ताकि कई और दोस्त भी इसका फायदा उठा सकें और आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे नए नए अपडेट्स आपको मिलते रहें एक नए यूसफुल टिप के साथ आपसे फिर मिलूंगी तब तक के लिए टेक गूड केर ओफ यॉरसेल्फ ताकि यू